दोस्तों आज मैं आपको दीपक भाई के फार्म पे कुछ अलग चीज़ें दिखाने वाला हूँ, जिसमें कि यह bakri palan ke sath sath kadaknath और कुछ देसी मुर्गों का और मुर्गियों का भी पालन किए हैं साइड बिजनेस के तहत। तो आइए मैं आज आपको दिखाता हूँ और थोड़ी सी उनके बारे में जानकारी ली जाएगी। तो आइए चलते हैं ऊपर और देखते हैं कहाँ कैसे क्या व्यवस्था कर रखी है इन्होंने। दोस्तों इनका बकरी फार्म काफ़ी लंबे समय से चलता है, आप जानते ही हैं, वीडियो भी देखे हैं। और हमें बताया भाई साहब कि हम कुछ दिन पहले जो है कि kadaknath का एक तरह से ट्रायल कर रहे हैं। तो आइए हम चलते हैं, थोड़ा सा देखा जाता है उसके बारे में और जाना जाता है क्या स्थिति है। तो आइए देखते हैं। देखिए यही देख सकते हैं, अभी कुछ क्वांटिटी में कम है मुर्गियां और मुर्गे। तो आइए थोड़ा सा बात कर लेते हैं दीपक भाई से इन सबों के बारे में। भैया आपका पहले तो स्वागत है हमारे चैनल पे।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है सुनील भाई, जो आप यहाँ पे आए बहुत कष्ट करके, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
भैया ये हम जानना चाहेंगे कि आप इनके तरफ कैसे ख्याल आ गया?
देखिए सुनील भाई, जैसे गोट फार्मिंग है, गोट फार्मिंग के बाद ये मतलब ऊपर हमारा रूम पड़ा हुआ था, तो हम सोचे कुछ मतलब हट के किया जाए, जैसे फीड वगैरह जो बकरियों पे चलता है, वेस्टेज चलता है, और kadaknath एक ऐसी ब्रीड है कि आप हरा चारा से भी पाल सकते हैं इनको।
वेस्टेज। जी जी। अच्छा अच्छा।
हाँ, हरा चारा अगर दाना वगैरह नहीं भी दे रहे हैं तो हरा चारा आप दे सकते हैं, तो अच्छा है, मैच्योरिटी कम होती है, एक प्रोडक्शन बढ़िया है इनका, मार्केट वैल्यू बढ़िया है, तो हम इसलिए ला दिए इनको।
जी। अच्छा अच्छा। तो कितना लाए थे शुरू?
हम तो लाए थे 50 पीस, अभी आपके सामने प्रेजेंट टाइम में जो भी बचे हैं बाकी सोल्ड आउट हो गया है माल।
अच्छा, यहाँ से बिक्री भी हुआ है,
जी जी, बिक्री हुआ है बिल्कुल, 600 रुपये केजी के रेट से बिक्री हम करते हैं।
केजी करके देते हैं आप?
जी जी, केजी के रेट से जाता है सुनील भाई ये।
अच्छा अच्छा।
इनका एक जो है हम 30 रुपये 35 रुपये एक देते हैं, 60 रुपये चूजा दे देते हैं, सेल आउट होता है इनका, तो अच्छा खासा है, मतलब कोई दिक्कत नहीं है इनमें।
तो क्या इनका पालन अगर bakri palan ke sath sath इनका पालन अगर किया जाए तो अच्छा रहेगा?
जी जी, बहुत बेनिफिट है सुनील भाई। kadaknath एक ऐसी ब्रीड है, ये देखिए एमपी जो में झबुआ पड़ता है वहाँ की ये ब्रीड है।
जी हाँ।
इसका टच वुड बहुत बेटर है जी, बहुत बेटर है।
अच्छा,
आप इसको कैसे भी रख सकते हैं, अगर फॉर्म में डालना चाहें तो वैसे, या स्टॉल फीड पे रखना चाहें वैसे भी रख सकते हैं। मांस के लिए तो ये माने जाते हैं, जैसे जो पेशेंट हार्ट बीपी या शुगर का पेशेंट हो।
कैसे केजी ये चलता है?
ये 600 रुपये मैं देता हूँ सुनील भाई, 600 रुपये केजी। अभी मैं आपको बताया काफ़ी ब्रीड थी, अभी तो सेल आउट हो चुका है, इतने हैं, कुछ चूजे हैं, मैं आपको दिखा दूंगा।
अच्छा, तो जो बच्चे लाए थे आप, बच्चे लाए थे या बड़े?
जी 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 नहीं, मैं बच्चे लाया था सुनील भाई, बच्चे से मैं मेरे यहाँ खुद तैयार हुए हैं सब।
अच्छा अच्छा, हाँ,
अभी तो ये काफ़ी बड़े हो चुके हैं, उतने बड़े थे नहीं, ये मेरे यहाँ तैयार हुए हैं।
अच्छा।
जी।
और इनको बीमारी वगैरह भी आती है?
बीमारी सुनील भाई देखिए बहुत कम आती है। जैसे अभी ये गर्मी चल रहा है तो गर्मी में भाई सबको, इंसान हो या एनिमल हो या कोई पक्षी हो तो होता है।
हाँ हाँ
तो आप सप्ताह में क्या करें, जो फिटकरी होता है, फिटकरी या कम्बिफ्लाम हुआ या कोई बुखार की दवा, आप पैरासीटामॉल हुआ, अगर 20 बच्चे आपके पास 20 मुर्गे हैं तो आप हाफ टैबलेट करके पानी जो आप देख रहे हैं टैब लगा हुआ है इसमें डाल दीजिए, हल्का सा भेली या कुछ डाल दीजिए।
हाँ हाँ हाँ, जी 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 जी,
उससे उनको क्या होता है कि जो बुखार वगैरह समस्या होती है वो सब फिटकरी ठंडा देता है, वो सब ऐसा समस्या नहीं आता।
खत्म हो। तो इनके चूजे हैं कहाँ हैं ये?
चूजे हैं सुनील भाई, उस kadaknath के मैं आपको अंडा दिखा देता हूँ। ये देखिए इस पर मुर्गी बैठ रही है अंडे पे, लेकिन मैं आपको अंडा निकाल के दिखा देता हूँ kadaknath का।
अच्छा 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 जी।
ये देखिए, ये kadaknath का अंडा होता है।
अच्छा, इस पे बाकायदा डेट
ये मैं डेट इसलिए लिख के रखता हूँ क्योंकि इससे ये पता लगता है कि कौन से डेट का कौन सा चूजा है। और उसके बाद मैं ले जाके इनको बैठा देता हूँ।
डेट का बता
जैसे ज़्यादा एक हो जाता है तो सोल्ड आउट कर दिया जाता है।
दोस्तों देखिए बाकायदा इस पे डेट है 7/3/22, इस पे 3/3/22।
जी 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 जी। हर डेट पे देखिए सुनील भाई, ये 19/3 का है, हर पे लिखा होता है।
जी जी,
देखिए ये 4/3/22 का है, तो बाई डेट होता है।
ठीक ठीक।
अभी इस पर मुर्गी बैठ रही है।
ये कितने दिन में बच्चा इसमें से आएंगे?
21 दिन में सुनील भाई चूजे निकल जाते हैं अंडे से, तो सोल्ड आउट 1 डे का चूजा 60 रुपये हैचरी जाता है।
अच्छा अच्छा अच्छा
कुछ बच्चे हैं देसी के, ज़्यादा तो है नहीं, मैं दिखा देता हूँ क्योंकि मैं इनको सोल्ड आउट कर दिया देसी का भी बच्चा।
अच्छा, जी जी,
ये देखिए,
अच्छा अच्छा अच्छा
ये 11 पीस थे, मैं इनको सोल्ड आउट कर दिया हूँ।
जी।
अभी ये 2 पीस, हाँ ये देसी के हैं, ये 40 रुपये के मैं सोल्ड आउट करता हूँ।
ये देसी है? अच्छा अच्छा, बच्चा,
हाँ ये चल, हाँ जी जी, इतने बड़े की बात कर रहे हैं सुनील भाई, 1 डे का नहीं, ये करीब 25-30 दिन के बच्चे हैं सब ये।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो ये दिन भर बंद रहते हैं
हाँ इसमें रहते हैं, इसमें सब इनका एयर कंडीशन सब कुछ मतलब है, एयर वेयर जाता है, मरने की कोई चांस नहीं होती है। तो इतना
तो ये इसमें रहेंगे तो इनका जो फिजिकली कैसे इनका?
वो सुनील भाई थोड़ा सा प्रॉब्लम है क्योंकि kadaknath का अटैक बहुत ज़्यादा होता है इनके ऊपर। ये बच्चे हैं तो मार डालेंगे, मटोटी हो जाएगी इनकी।
अच्छा, ये मार डालेंगे।
तो अभी ये छोटे हैं तो बड़े होंगे तो उसके बाद मैं इनको बाहर निकालूंगा।
अच्छा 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 अच्छा,
हाँ अभी इसलिए इनको मैं अंदर रख के इसमें सब कुछ इनका दाना खाना वगैरह सब कुछ इसमें डाल दिया जाता है।
सब है।
ये सब अपना खाते हैं, इसमें पड़े रहते हैं।
तो दोस्तों यही जो कि दीपक भाई ने बकरी फार्म के साथ साथ हाँ स्टार्ट किया है साइड में kadaknath, तो काफ़ी अच्छी लगी जानकारी और उम्मीद करता हूँ कि आपको भी पसंद आएगी यह जानकारी। तो दोस्तों इसी सब जानकारी के साथ होते हैं अलविदा, फिर किसी अन्य वीडियो में मिला जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।